तो नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। और हमने एक और महिंद्रा का पहले भी वीडियो हम लोग बना चुके हैं, आप लोगों ने देखा होगा, वो वाला वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है। और उसकी डिमांड के बाद में हम एक नया Tractor, ये जो पीछे खड़ा हुआ है नया Tractor Mahindra 575 DI XP plus model का फुल रिव्यू वीडियो बना रहे हैं अभी। और हमारे साथ में अरुण सर भी जुड़े हुए हैं, ये आपको पूरी जानकारी देंगे इस Tractor के बारे में, तो वीडियो के एंड तक देखते रहिए। तो सर सबसे पहले तो स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, और आप किसान भाइयों को इसके बारे में पूरे फुल रिव्यू वीडियो बनवाकर और इसकी पूरी जानकारी थोड़ा सा किसान भाइयों को बताइए कि इसमें क्या-क्या जो इम्पोर्टेंट फीचर हैं और क्या-क्या इसमें खूबियां हैं जिसकी वजह से किसान आदमी को ये Tractor लेना चाहिए, इसके बारे में आप थोड़ा सा बताइए। ये लीजिए सबसे पहले।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। मैं सिद्धि विनायक से अरुण सिंह चंदेल सभी किसान भाइयों का यहाँ पर स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। और आज मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैंने जो पिछली बार आपको पाँच सौ पिचासी हमारा जो Mahindra 585 DI XP plus का वीडियो डाला था, वो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा ही पसंद किया। इसी के साथ मैं आप लोगों के लिए आज एक 500 हमारा जो नया Tractor है 575 DI XP plus, इसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी दूंगा। और यहाँ हाँ तो देखिए किसान भाइयों, ये हमारा Mahindra 575 DI XP plus है। इसमें हम आपको छः साल की वारंटी देते हैं इंजन, गियर बक्सा और लिफ्ट की। DI XP plus tractor है, ये सैंतालीस एच पी का Tractor है। इसमें हमारे चार सिलेंडर दिए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं, चारों सिलेंडरों का नोज़ल दिया हुआ है। और ये हमारा Tractor उनतीस सौ उन्यासी सीसी का होता है। अब इसके साथ साथ अब मैं आपको और आगे मैंने जो पाँच सौ पचासी में आपको सारी जानकारी उसकी दी थी, उसी तरह मैं इसमें और भी आपको बताऊंगा। हमारा जिस तरह मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया हुआ है कि लोगों की शिकायत रहती थी कि आपका महिंद्रा बहुत ज़्यादा आगे से उठता है, लेकिन कंपनी ने इस शिकायत को भी अब दूर कर दिया है। आगे इसकी वेट कैपेसिटी बढ़ा दी है जो कि पचास के जी के, के लगभग है। इसके साथ साथ ड्यूअल स्टीयरिंग, पावर स्टीयरिंग दी हुई है इसमें। अन्य ट्रैक्टरों में आपने देखा होगा कि स्टे-, पावर स्टीयरिंग केवल एक ही साइड दी रहती है। अगर पावर स्टीयरिंग पाइप फट जाए तो किसान कहीं भी जाने के नहीं, लायक नहीं रह जाता है। लेकिन हमारे महिंद्रा में, पा-, Mahindra 575 में दोनों साइड ड्यूअल स्टीयरिंग दी हुई है कि अगर एक पाइप फट भी जाए तो किसान आसानी से अपने राह तक, मंजिल तक पहुंच सकता है। इसी के साथ साथ इसका आप फ्रंट एक्सल देख रहे हैं। पहले ये फ्रंट एक्सल क्या सीधा आता था, तो जिसकी वजह से ये ज़्यादा एरिया में टर्न कर पाता था, लेकिन अब क्या है, फ्रंट एक्सल को हल्का सा टर्न दे दिया गया है, जिससे क्या है कि आपका जो ये Tractor है कम रेडियस में आराम से घूम सकता है।
पहले किसान भाइयों को मैं और एक चीज़ इसमें मुनाफे वाली चीज़ बता दूं, पहले इसमें फ़िल्टर डबल आता था जिसमें लगभग दोनों फ़िल्टरों की कॉस्ट मिला के दो सौ रुपये करीब होती थी, लेकिन अब कंपनी ने इसको सिंगल फ़िल्टर में कर दिया है और इसका वर्जन बहुत ही शानदार कर दिया है। ये सिंगल फ़िल्टर ही डबल का काम करता है और दोनों फ़िल्टरों की अपेक्षा कम कॉस्ट में आता है। हाँ तो किसान भाइयों, अब मैं आपको इसके प्लेटफार्म और इसका जो गियर बॉक्स वगैरह होता है, इसकी सेटिंग, सारी के बारे सारी चीज़ों के बारे में आपको अब मैं इसकी जानकारी दूंगा। सबसे पहले तो हाँ तो किसान भाइयों देखिए इसकी सीट कितनी कंफर्टेबल रहती है। इसमें क्या है, किसान कितना भी Tractor चलाए ना ही उसके हाथ पैरों में दर्द होता है और ना ही किसी प्रकार की उसकी कमर में किसी भी प्रकार का दर्द। इससे क्या है कि किसान लॉन्ग टाइम तक Tractor की सेटिंग इतनी कंफर्ट की गई है इसकी कि किसान लॉन्ग टाइम तक इसको चला सकता है किसी भी थकावट के बिना। अब इसके बाद इसकी स्टीयरिंग पर आइए। इसकी स्टीयरिंग आप ये मानिए, जिस कोई भी एक देखकर ये मतलब इसको Tractor को चलाकर ये नहीं कह सकता है कि ये आप Tractor चला रहे हैं। बिल्कुल ये कार की तरह ही चलती है, बिल्कुल सॉफ्ट इसकी स्टीयरिंग है, पावर स्टीयरिंग में दिया हुआ है। अब इसके बारे में इसके बाद मैं आपको बताता हूँ इसके गियर के बारे में। इसका गियर पूरा सेंटर गियर दिया हुआ है। सेंटर गियर क्या हमारा डायरेक्ट इंजन से कनेक्ट रहता है, जिसमें किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। इसमें हमारे आठ फॉरवर्ड गियर हैं, दो हमारे रिवर्सिबल गियर हैं और ये हाई हाई एंड लो का ये गियर दिया हुआ है, जिसको आप देख रहे हैं ये हाई और लो के लिए दिया हुआ है। हाँ तो किसान भाइयों, अब अपन सबसे पहले इसके टायरों के बारे में भी आपको मैं इसकी जानकारी दे देता हूँ। इसमें हमारे सात पचास सोलह के आगे के टायर हैं इसके, और पीछे का टायर देखें तो ये चौदह नौ अट्ठाईस के हैं। ये क्या जुताई में सबसे बेस्ट माने जाते हैं। इनसे क्या किसान आसानी से जुताई कर सकता है और ज़्यादा ये क्या कहना चाहिए अपने स्लिप नहीं मारते हैं, जुताई में भी बहुत सक्सेस रहते हैं। अब आइए मैं इसके आपको है ना इसकी लिफ्ट के बारे में बताता हूँ। ये ये इसकी हमारी लिफ्ट हाइड्रोलिक बोला जाता है जिसको, और शुद्ध किसान भाइयों को अगर मैं बताऊं तो इसको हिंदी में लिफ्ट बोलते हैं। इसकी हमारी चौदह सौ अस्सी के जी की कैपेसिटी है। चौदह सौ अस्सी वेट आप इससे आसानी से उठा सकते हैं।
हाँ, और किसान भाइयों, अपन इसके पीटीओ की पावर की बात की जाए तो आप देख सकते हैं इसका पीटीओ पावर फोर इकतालीस दशमलव नौ, जो कि महिंद्रा की श्रेणी में या अन्य ट्रैक्टरों की किसी भी श्रेणी में देखा जाए तो पीटीओ पावर सबसे ज़्यादा मानी जाती है। हाँ तो किसान भाइयों, ये आप देख रहे हैं, ये हमारी बैटरी इस साइड लगी हुई है। और ये देखिए, ये हमारा 575 DI XP reverse PTO plus dual clutch के साथ में है। और क्या बता
तो दोस्तों ये थी जानकारी अपनी महिंद्रा के 575 DI XP plus model की। अरुण सर ने हमें जानकारी दी, अरुण सर का उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और बहुत बहुत धन्यवाद महिंद्रा का भी, जो कि ये Tractor है। और आपको कोई भी इसके बारे में जानकारी चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम नंबर दे के रखेंगे डीलरशिप का। और ये वीडियो बनाया गया है शिवपुरी मध्य प्रदेश में। और आप लोगों को कोई भी क्वेरी आती है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और आज की वीडियो में बस इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो हम जल्दी बनाएंगे अरुण सर के साथ में। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
भाइयों, ये थी मेरे द्वारा दी गई आपको 575 की छोटी सी जानकारी। और अगर कोई भी किसान भाई हमारा अगर इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी जानना चाहता है तो नीचे दिए गए नंबर पर हमसे आके कांटेक्ट कर सकता है। और इसी के साथ साथ मैं किसान भाइयों का धन्यवाद देता हूं कि ये मेरी छोटी सी दी हुई 575 के बारे में दी हुई जानकारी आपको बहुत पसंद आई हुई होगी। जिस तरह आपने हमारी 585 की जो वीडियो को देखकर जो प्यार और सम्मान हमें दिया है, हम आगे भी चाहेंगे किसान भाइयों से कि जिस तरह आज मैंने 575 के लिए आपकी जो जानकारी दी है उसके लिए भी आप वही प्यार और वही सम्मान देंगे। तो किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।